Hello friends, welcome to A24knowledge a official YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे DSSSB की न्यू रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन के Online Form Apply प्रोसेस के बारे में। तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए वेरियस पोस्ट के लिए आपकी नोटिफिकेशन यहाँ पर जारी की गई है, जिसके लिए आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। और इसमें फ्रेंड्स हम जो बात करने वाले हैं जिस वैकेंसी के बारे में, वो फ्रेंड्स आपका यहाँ पर वैकेंसी है आपके 2354 पोस्ट के लिए, जिसके लिए आप 9 जनवरी 2024 से 7 फरवरी 2024 तक आप आवेदन कर सकते हैं। ग्रेड 4 या जूनियर असिस्टेंट के लिए, स्टेनोग्राफर, एलडीसी कम टाइपिस्ट के लिए, जूनियर स्टेनोग्राफर के लिए या जूनियर असिस्टेंट के लिए या एलडीसी पोस्ट के लिए या इसके अलावा असिस्टेंट ग्रेड 1 के लिए, आप इसमें से जिस भी पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं आप इसमें यहाँ पर आवेदन कर सकते हैं। कैसे आवेदन करना है इसके स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस के बारे में हम बात करने वाले हैं इस वीडियो में। और यहाँ पर फ्रेंड्स आपको देखिए इसकी एलिजिबिलिटी कंडीशंस मिल जाएंगी, साथ में पे स्केल मिल जाएगा, सिलेक्शन प्रोसेस आपको मिल जाएगा और उसके बाद नीचे आपको यहाँ पर देखिए अप्लाई का लिंक मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स अब यहाँ पर देखिए अप्लाई लिंक पर क्लिक करने के बाद आप इसमें अप्लाई कर पाएंगे। और इस वीडियो में मैं आपको सारी जानकारी प्रोवाइड करने वाला हूँ कैसे आप स्टेप बाय स्टेप यहाँ पर इस फॉर्म को अप्लाई करेंगे। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें, जिससे आपको आने वाली सारी अपडेट्स मिल सके। तो यहाँ पर फ्रेंड्स देखिए ये इसका ऑफिशियल पोर्टल है जहां से आप इसमें ऑनलाइन आवेदन करते हैं, जो कि ऑनलाइन एप्लीकेशन रजिस्ट्रेशन सिस्टम है Delhi subordinate service selection board का। तो आपको यहाँ पर अप्लाई करने के लिए सबसे पहले रजिस्ट्रेशन करना होता है। आपको यहाँ पर एक लिंक मिलता है रजिस्ट्रेशन करने के लिए। अगर आप फ्रेंड्स पहले से रजिस्टर हैं तो आपको क्लिक टू साइन इन पर क्लिक करना है, और अगर आप अपने रजिस्ट्रेशन नंबर को भूल गए हैं तो आपको फॉरगेट पासवर्ड करना है, जिससे फ्रेंड्स आप आपकी जो जानकारी है, पासवर्ड है, उसको दोबारा से ले सकते हैं। तो ये तीन स्टेप आपको यहाँ पर फॉलो करने होंगे। सबसे पहले हम बात करेंगे कैसे आप यहाँ पर रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। तो आपको click here to new registration tab पर क्लिक करना होगा। तो यहाँ पर फ्रेंड्स देखिए ये इसका रजिस्ट्रेशन पोर्टल है जहां से आप इसमें ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करेंगे। सबसे पहले यहाँ पर कुछ बेसिक जानकारी आपको एंटर करनी है, जिसमें आप यहाँ पर एंटर करेंगे आपका नाम। तो पूरा नाम जो भी आपका है वो आप यहाँ पर एंटर करेंगे। नाम को यहाँ पर आप री एंटर कर देंगे। नाम री एंटर करने के बाद आपको यहाँ पर ऑप्शन मिलता है डीओबी का, मीन्स डेट ऑफ बर्थ का। तो आप यहाँ पर देखिए जो कैलेंडर है इसमें से आपके अकॉर्डिंग जो भी आपकी डेट ऑफ बर्थ है वो आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पर फ्रेंड्स जो भी डाटा मैं एंटर करूंगा या एंटर करने वाला हूं ये सिर्फ सैंपल या डेमो के तौर पर है, आपको आपकी एक्चुअल जानकारी यहाँ पर देनी होगी। इसके बाद है enter roll number of class tenth. अब यहाँ पर फ्रेंड्स एक चीज ध्यान रखिएगा, जो टेंथ का रोल नंबर है वो आप कैसे एंटर कर सकते हैं। तो देखिए आपको पॉइंट नंबर 2 दिया गया है। अगर आपका टेंथ का रोल नंबर जो है वो अल्फा न्यूमेरिकल है तो आपको सिर्फ न्यूमेरिकल वैल्यूज यहाँ पर पुट करनी है। जैसे आपको रोल नंबर का सैंपल यहाँ पर दिया गया है बारह C S C zero दो जीरो चार, तो आपको सिर्फ यहाँ पर न्यूमेरिकल वैल्यू यूज़ करनी है, साथ में कोई भी प्रीफिक्स वगैरह आपको यूज़ नहीं करनी है। जैसे आपको यहाँ पर एग्जांपल दिया गया है, तो आपको जो स्टार्टिंग में जो जीरो लगे मिलेंगे ये आपको लगाने की जरूरत नहीं है। आप सिंपली यहाँ पर अपना जो रोल नंबर है वो आप यहाँ पर लिख सकते हैं। तो ये फ्रेंड्स यहाँ पर आपका ऑप्शन रहता है। अब आपको यहाँ पर आपका जो रोल नंबर है वो आपको यहाँ पर देना है। इसके बाद इसे यहाँ पर कंफर्म कर देना है। इसके बाद फ्रेंड्स आपका देखिए जो पासिंग ईयर है वो आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना होगा, मतलब जो टेंथ क्लास है वो आपने कब पास की है, तो आपको यहाँ से पासिंग ईयर सेलेक्ट करना है, उसको यहाँ पर वेरीफाई कर देना है। इसके बाद जेंडर ऑप्शन है, जेंडर आप यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं, ऐसे ही नेशनलिटी आपको सेलेक्ट करनी है। इसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट जो सेक्शन है ये है फ्रेंड्स आपके फादर नेम का। तो देखिए जो ये दो सेक्शन है इसमें आपको फादर नेम यहाँ पर एंटर करना है, इसके बाद आपको यहाँ पर मदर नेम एंटर करना है और इसके बाद आपको यहाँ पर अपना स्पाउस नेम मतलब पति या पत्नी का नाम यहाँ पर आपको एंटर करना होगा। तो बेसिक जानकारी है जो कि आपको यहाँ पर एंटर करनी होगी। इसके बाद फ्रेंड्स नीचे है मोबाइल नंबर, तो आपको मोबाइल नंबर एंटर करना है, मेल आईडी एंटर करनी है और उसके बाद देखिए गेट ओटीपी पर क्लिक करना है। ओटीपी पर फ्रेंड्स क्लिक करने के बाद आपको फास्ट फ्रेंड्स मोबाइल पर और आपकी मेल आईडी पर एक ओटीपी आती है, वो ओटीपी आपको यहाँ पर एंटर करना होगा और उसके बाद फ्रेंड्स आपको ओटीपी को वेरीफाई करना होगा। ओटीपी वेरीफाई करना यहाँ पर जरूरी है। इसके बाद नीचे देखिए जो मेन ऑप्शन है वो है आपका आईडी प्रूफ का। अब देखिए दो ऑप्शंस है, या तो आपके पास आधार कार्ड है तो आप यस करेंगे, नहीं है तो आप नो करेंगे। आधार कार्ड है तो आप यहाँ पर आधार कार्ड का नंबर देंगे दो बार, आपके आधार कार्ड पर नाम क्या है वो आपको दो बार देना होगा। अगर आपके पास आधार कार्ड नहीं है आप सिंपली यहाँ पर नो कर सकते हैं। और उसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट जो ऑप्शन आपका ओपन होगा उसमें फ्रेंड्स आपको यहाँ पर देखिए आपको कोई भी ID type, driving licence, PAN card, passport, voter ID, आप उस ऑप्शन को सेलेक्ट कर सकते हैं और जो भी आईडी आपने सेलेक्ट की है उस आईडी का नंबर आपको देना है, उस आईडी पर आपका नाम क्या है वो आपको देना है और वो आईडी प्रूफ आपको यहाँ पर अपलोड करना होगा। साइज आपको यहाँ पर दिया गया है, जैसे आईडी प्रूफ का है पंद्रह से साठ के बी और जो रेजोल्यूशन है वो आपको यहाँ पर दी गई है अलग-अलग आईडी के लिए, वो आप यहाँ पर अपलोड कर देंगे। और सिंपली अगर आपके पास आधार कार्ड है तो आप यहाँ पर यस कर सकते हैं, आधार कार्ड का नंबर और आपका जो आधार कार्ड पे नाम है वो आपको देना होगा। इसके बाद है आपका पासवर्ड क्रिएट करना। पासवर्ड देखिए आठ कैरेक्टर का कम से कम होना चाहिए, अपर केस होना चाहिए, लोअर केस आपका उस पासवर्ड में होना चाहिए, इसके अलावा डिजिट आपके उस पासवर्ड में होने चाहिए और स्पेशल कैरेक्टर आपके जो आपको दिए गए हैं इनमें से कोई भी आपके उस पासवर्ड में होने चाहिए। अब देखिए फ्रेंड्स, इस सैंपल के तौर पर मैं आपको यहाँ पर पासवर्ड शो करता हूँ। जैसे आप अपर केस यूज कर सकते हैं, आप यहाँ पर देखिए स्मॉल लेटर्स यूज कर सकते हैं क्योंकि अपर केस और लोअर केस आपसे कहा गया है। इसके बाद आप नंबर्स यूज कर सकते हैं और उसके अलावा आप कोई भी स्पेशल कैरेक्टर जो भी आपको यहाँ दिए गए हैं इनमें से कोई भी स्पेशल कैरेक्टर आप उस पासवर्ड के लिए यूज कर सकते हैं। आपको जो पासवर्ड यहाँ पर आप क्रिएट कर लेंगे उसके बाद आपको उसे कंफर्म करना है, यहाँ से अंडरटेकिंग आपको करनी है और उसके बाद प्रीव्यू चेक करना है। प्रीव्यू चेक करना बहुत ज़रूरी है, अगर आपकी कोई भी गलती है आप उसे सही कर लें। इसके बाद आप यहाँ से इसे डिक्लेयर करके सबमिट कर देंगे, जिससे आपका रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो जाएगा। तो फ्रेंड्स रजिस्ट्रेशन कंप्लीट होने के बाद अब आपको लॉगिन करना है और लॉगिन करने के लिए आपको यहाँ पर देखिए आपको कुछ बेसिक जानकारी देनी है। सबसे पहले यहाँ पर आप देंगे आपका डीओबी, यहाँ पर आप देंगे आपके टेंथ का रोल नंबर, इसके बाद आप देंगे यहाँ पर टेंथ का पासिंग ईयर और उसके बाद आपको यहाँ पर जो पासवर्ड आपने क्रिएट किया होगा वो आपको यहाँ पर देना है। तो आप फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए जो आपका रोल नंबर है वो आप यहाँ पर एंटर कर देंगे। इसके बाद यहाँ से पासिंग ईयर सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद अपना पासवर्ड दे देंगे, डेट ऑफ बर्थ दे देंगे, इस कैप्चा कोड को फिल करेंगे और यहाँ से साइन इन कर लेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपका जो लॉगिन सेक्शन है वो ओपन हो जाएगा, मतलब आपका डैशबोर्ड यहाँ पर ओपन हो जाएगा। डैशबोर्ड में ओपन होने के बाद आपको यहाँ पर देखिए मल्टीपल ऑप्शंस मिलते हैं। जैसे आप न्यू एप्लीकेशन के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो आप इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, आप इस पोर्टल पर आएंगे। अगर आप अपनी पर्सनल डिटेल को एडिट करना चाहते हैं, बाद में फोटोग्राफ या क्वालिफिकेशन को चेंज करना चाहते हैं, एडिट करना चाहते हैं, सबमिट करना चाहते हैं, फाइनल एप्लीकेशन को, स्टेटस को चेक करना चाहते हैं, आपकी रजिस्ट्रेशन डिटेल्स को अपडेट करना चाहते हैं, तो फ्रेंड्स आपको मल्टीपल ऑप्शंस यहाँ पर मिल जाते हैं। इसके बाद नीचे आपको मिलता है आपको देखिए पोस्ट कोड, तो यहाँ पर आपको पोस्ट कोड देखने को मिल जाएगा। जैसे एलडीसी है, आपका स्टेनोग्राफर है, आपका फ्रेंड्स टाइपिस्ट है, असिस्टेंट ग्रेड वन पोस्ट है। तो फ्रेंड्स आप इनमें से जिस भी पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहें अप्लाई आप कर सकते हैं। सेक्शन ऑफिसर का, असिस्टेंट टीचर नर्सरी का, आपको सभी के यहाँ पर ऑप्शंस मिल जाएंगे। 9 जनवरी 2024 से 7 फरवरी 2024 तक आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। अब यहाँ पर फ्रेंड्स देखिए जो अप्लाई का लिंक है वो आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा, क्योंकि अभी फॉर्म स्टार्ट हुआ है तो थोड़ा सा वेट आपको यहाँ पर करना होगा। तो यहाँ पर फ्रेंड्स देखिए आपका जो अप्लाई नाउ का ऑप्शन है वो अब आपका एक्टिवेट हो गया है। तो आप जिस भी पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं आपको उसके सामने दिए गए अप्लाई नाउ वाले ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। इसके बाद फ्रेंड्स आप अपने पोर्टल पर लॉगिन हो जाएंगे और ये आपका एड्रेस सेक्शन है, तो पूरा एड्रेस जो भी आप लिखते हैं आपके एड्रेस में, और ये आपका प्रेजेंट एड्रेस रहेगा। तो आपको फ्रेंड्स आपका एड्रेस यहाँ पर मेंशन करना है विद डिस्ट्रिक्ट और विद आपके स्टेट, और साथ में आप पिन कोड की एंट्री यहाँ पर आप करेंगे ही। तो यहाँ पर ये एंट्री करने के बाद अगर आपका प्रेजेंट और परमानेंट एड्रेस सेम है तो आप सेम पर क्लिक कर सकते हैं और इसके बाद ये आपका ऑटोमेटिक यहाँ पर कॉपी हो जाएगा। इसके बाद देखिए मेन ऑप्शन जो आपका है वो कैटेगरी का है, जिसमें आपको प्रॉब्लम आती है। अगर देखिए आप जनरल कैंडिडेट हैं तो आप जनरल सेलेक्ट कर सकते हैं, और अगर आप ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट हैं तो आप यहाँ पर ईडब्ल्यूएस सेलेक्ट कर सकते हैं। आपके फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट नंबर की जानकारी आपको यहाँ पर देनी होगी और ये सेंट्रल गवर्नमेंट का जो सर्टिफिकेट होता है उसकी जानकारी आप प्रोवाइड करेंगे। ऐसे ही अगर आप एससी या एसटी कैंडिडेट हैं तो आपको सेंट्रल गवर्नमेंट का ही सर्टिफिकेट की जानकारी यहाँ पर प्रोवाइड करना है। पर अगर आप यहाँ पर फ्रेंड्स ओबीसी कैंडिडेट हैं उस कंडीशन में दो ऑप्शन होंगे, ओबीसी दिल्ली, ओबीसी आउटसाइड दिल्ली। अगर आप दिल्ली निवासी हैं और ओबीसी कैंडिडेट हैं तो आपका ओबीसी का सर्टिफिकेट जो दिल्ली का है वो आपको देना है। पर आप ओबीसी आउटसाइड दिल्ली हैं तो देखिए आप यहाँ पर एलिजिबल नहीं होंगे रिजर्वेशन लेने के लिए। तो फ्रेंड्स उस कंडीशन में आप यहाँ पर सिर्फ जनरल से ही फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, मतलब जनरल से ही आपको फॉर्म अप्लाई करना है। तो ये चीज़ आपको ओबीसी वाले कैंडिडेट को क्लियर होनी चाहिए। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपको सर्टिफिकेट नंबर देना होता है, सर्टिफिकेट इशू आपको डेट यहाँ पर देनी होती है, कब आपका सर्टिफिकेट यहाँ पर जारी हुआ है।
सर्टिफिकेट इशूइंग अथॉरिटी कौन है, मतलब तहसीलदार, एसडीएम, जिला मजिस्ट्रेट, किसने ये जारी किया है। और इसके बाद फ्रेंड्स सर्टिफिकेट इशूइंग स्टेट कौन सा है वो आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। अब कोई सब कैटेगरी है तो आप यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे, जैसे एक्स सर्विसमैन है, डिसेबल्ड डिफेंस पर्सनल है, कॉन्ट्रैक्ट एम्प्लॉई है सेम डिपार्टमेंट में, विडो या डिवोर्सी वुमन है, आप यहाँ पर डिफरेंटली एबल कैंडिडेट हैं, आप स्पोर्ट्स पर्सन हैं, तो आप यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद आप यहाँ से इसे डिक्लेयर करेंगे, सेव एंड नेक्स्ट कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट ऑप्शन है फोटोग्राफ अपलोड का। तो यहाँ पर देखिए फोटोग्राफ आपको अपलोड करनी है। इसके लिए फ्रेंड्स आपको चाहिए होती है पोस्ट कार्ड साइज फोटोग्राफ। तो आपको देखिए साइज यहाँ पर मिल जाता है फाइव बाई सेवन इंच का, जो कि आपको हाइट और विड्थ यहाँ पर दी गई है। तो आप गूगल पर जाएंगे तो आपको यहाँ पर देखिए JPG to post size card आप जा सकते हैं। इसमें फ्रेंड्स आपको देखिए जो साइज़ है वो आपको देखने को मिल जाएगा। आप यहाँ से जो साइज़ है वो बढ़ा सकते हैं। जैसे आपको यहाँ पर बताया गया है फाइव बाई सेवन इंच, तो आप यहाँ पर फाइव बाई सेवन इंच में इसमें जो है इसको कन्वर्ट कर सकते हैं। तो आपको इंच का ऑप्शन भी यहाँ पर मिल जाता है और यहाँ पर जो वैल्यू है वो आप यहाँ पर पुट कर सकते हैं फाइव बाई सेवन। और इसके बाद आप यहाँ पर फोटो अपलोड करेंगे और उसके बाद फोटो को कन्वर्ट कर लेंगे। इसके बाद आप यहाँ पर उसे अपलोड कर सकते हैं। इसके बाद है आपका signature upload, left thumb impression upload और आपका जो है राइट थंब इंप्रेशन अपलोड। इसके लिए फ्रेंड्स आप एम एस पेंट का यूज भी कर सकते हैं। और फ्रेंड्स मान लीजिए आप एम एस पेंट का यूज नहीं करते हैं, आप ऑनलाइन ही इसे कन्वर्ट करना चाहते हैं, तो क्रॉप आरटीआई ऑनलाइन का ऑप्शन आपको मिलता है। आप इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस यहाँ पर ओपन होगा, जहां पर फ्रेंड्स आपको देखिए ब्राउज पर क्लिक करना है और उसके बाद फ्रेंड्स आपकी देखिए जो फोटो है वो आप यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। फोटो को यहाँ पर आप जब सेलेक्ट कर लेंगे तो फ्रेंड्स आपको यहाँ पर देखिए मल्टीपल ऑप्शंस मिल जाते हैं, जैसे फाइल का ऑप्शन मिल जाएगा सेव करने के लिए, बेसिक ऑप्शन मिल जाएगा, आप यहाँ पर रिसाइज कर सकते हैं। तो आप इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आपको देखिए विड्थ एंड हाइट का ऑप्शन यहाँ मिल जाता है। तो जो विड्थ एंड हाइट आपसे मांगी गई है, जैसे आपको यहाँ पर जो है विड्थ एंड हाइट देखिए आपको यहाँ पर दी गई है, ये आप यहाँ पर वैल्यू पुट कर देंगे और उसके बाद अप्लाई पर क्लिक कर देंगे, जिससे आपकी जो फोटो है उसका साइज कन्वर्ट हो जाएगा। तो आपके सामने ये ऑप्शंस हैं, तो आप यहाँ से फोटो एंड साइन को रिसाइज कर लेंगे और उसके बाद जब आप यहाँ पर इसे अपलोड कर देंगे, इसके बाद ही आप नेक्स्ट स्टेप पर जा सकते हैं। तो यहाँ पर फ्रेंड्स मैंने देखिए सैंपल के तौर पर यहाँ पर अपलोड कर दिए हैं फोटोग्राफ एंड सिग्नेचर और इसके बाद आप नेक्स्ट स्टेप पर जाएंगे और नेक्स्ट स्टेप पर जाने के बाद अब आपको मिलता है देखिए यहाँ पर क्वालिफिकेशन। तो यहाँ पर देखिए आप लिस्ट ऑफ डिपार्टमेंट दी गई है, क्वालिफिकेशन दी गई है, पोस्ट का नाम आपको मिल जाता है। आप इनमें से देखिए जिस भी पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहें, आप इस पोस्ट को सेलेक्ट कर सकते हैं, इसको कर सकते हैं, इसको भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर फ्रेंड्स देखिए आपसे कहेगा इस एज क्राइटेरिया के अकॉर्डिंग आप इस पोस्ट के लिए एप्लीकेबल नहीं है। तो आप जिस पोस्ट के लिए एप्लीकेबल नहीं होंगे आपकी एज क्राइटेरिया के अकॉर्डिंग आपको वहां पर ही शो करेगा कि आप इसमें अप्लाई नहीं कर सकते। बाकी आप चाहें जितनी भी पोस्ट के लिए आप फ्रेंड्स उस ऑप्शन को सेलेक्ट कर सकते हैं, बस आपको उस ऑप्शन को यहाँ पर सेलेक्ट करना है। आप मल्टीपल पोस्ट के लिए भी अप्लाई करना चाहें तो आप मल्टीपल पोस्ट के लिए भी यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं।
तो मैंने यहाँ पर फ्रेंड्स जितनी पोस्ट के लिए अप्लाई करना है वो मैंने यहाँ पर सेलेक्ट कर लिया है। और ध्यान रखिएगा ये फ्रेंड्स जो पोस्ट प्रेफरेंस है ये आपको बाद में शो करनी है कि आप सबसे पहले किस में जॉब चाहते हैं। तो अभी के लिए आप सभी पोस्ट को जितने भी आपके लिए एप्लीकेबल है वो आप सेलेक्ट कर लेंगे, सेव एंड नेक्स्ट यहाँ से कर देंगे। इसके बाद आता है फ्रेंड्स यहाँ पर क्वालिफिकेशन, जिसमें फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए डिपार्टमेंट टू फिल क्वालिफिकेशन का ऑप्शन मिलता है। आप इस ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे। इसकी देखिए क्वालिफिकेशन आपको यहाँ पर सेलेक्ट करनी है। इसके बाद फ्रेंड्स नीचे आने पर आपको यहाँ पर क्वालिफिकेशन एंटर करना होगा। जैसे ट्वेल्थ है, ट्वेल्थ आप सेलेक्ट कीजिए, डिसिप्लिन सेलेक्ट कीजिए, परसेंटेज जो है वो फ्रेंड्स दो डेसिमल तक आपको देनी होगी। इसके बाद किस स्टेट से आपने इसको पास किया है, बोर्ड या यूनिवर्सिटी कौन सा है, तो आप यहाँ से देखिए बोर्ड या यूनिवर्सिटी का जो नाम है वो आप सेलेक्ट कर सकते हैं। इसमें नहीं है तो आप अदर सेलेक्ट करें और यहाँ पर आप बोर्ड का जो नाम है वो आप मैनुअली एंटर कर सकते हैं। ये एंटर करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए नेक्स्ट ऑप्शन है month and year of passing का। तो आपने इसको कब पास किया है तो मंथ और आपके बाद जो ईयर है वो आपको देना है और उसके बाद यहाँ से इंसर्ट कर देना है। इसके बाद आपको टाइपिंग स्पीड आनी चाहिए, आप इस पर टिक करेंगे और यहाँ पर फ्रेंड जो सेव का ऑप्शन है यहाँ से इसे सेव कर देंगे। यहाँ पर ये क्वालिफिकेशन आपकी देखिए सेव हो जाएगी। इसके बाद फ्रेंड्स आपको फ्रेंड्स नेक्स्ट डिपार्टमेंट जो आपका है वो आपको सेलेक्ट करना है। इसके बाद आपको फ्रेंड्स यहाँ पर सेम आपसे यहाँ पर कहा गया है टाइपिंग स्पीड, आपको यहाँ पर इस पर क्लिक करना है। इसके बाद देखिए फ्रेंड्स सेम आपको यहाँ पर जो क्वालिफिकेशन है ट्वेल्थ, इसके बाद डिसिप्लिन, इसके बाद फ्रेंड्स आपकी जो परसेंटेज है वो आपको यहाँ पर देनी है। इसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर जो स्टेट है वो आपको देना है, बोर्ड या यूनिवर्सिटी या आपका है तो वो आप दे सकते हैं, नहीं तो आप अदर सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद month and year of passing आपको देना होगा, तो month and year of passing आप यहाँ पर देंगे और इसके बाद यहाँ पर आप इस डाटा को इंसर्ट कर देंगे। इंसर्ट करने के बाद सेम टाइपिंग स्पीड पर आपको टिक करना है और इसको यहाँ से सेव कर देना है और उसके बाद आप इसे भी ओके यहाँ से कर सकते हैं। तो यहाँ पर फ्रेंड्स देखिए जो आपकी क्वालिफिकेशन जो है फ्रेंड्स जिसके लिए आपने ऑलराइट अप्लाइड कर दिया है वो डिपार्टमेंट आपको मिल जाएंगे। तो आपको यहाँ पर देखिए जितने भी ऑप्शंस यहाँ पर मिलते हैं, जैसे मान लीजिए आप इस पोस्ट के लिए ऑप्शन को सेलेक्ट करते हैं तो आप यहाँ पर क्वालिफिकेशन सेलेक्ट करेंगे और सेम आपको यहाँ पर देखिए क्वालिफिकेशन की एंट्री करनी है। सेम आप डिसिप्लिन सेलेक्ट करेंगे, यहाँ पर आपको आपकी परसेंटेज यहाँ पर एंटर करनी है दो डेसिमल तक। इसके बाद आपको यहाँ पर देखिए स्टेट का ऑप्शन मिलता है, इसके बाद बोर्ड या यूनिवर्सिटी की आप यहाँ पर एंट्री कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आपको month and year of passing देना है तो आपका month and year of passing आप देंगे और उसके बाद इसे भी इंसर्ट करेंगे। इंसर्ट करने के बाद टाइपिंग स्पीड पर क्लिक करेंगे, यहाँ से इसे सेव करेंगे, ओके करेंगे और उसके बाद फ्रेंड्स आपको देखिए जो नेक्स्ट ऑप्शन है इसमें फ्रेंड्स अब आपको आपके जो अदर आपके यहाँ पर डिपार्टमेंट है उस पर क्लिक करना है। तीनों डिपार्टमेंट यहाँ पर आ गए हैं। इस तरह से फ्रेंड्स आपको करते हुए सभी डिपार्टमेंट को सेलेक्ट करना होगा और जिन जिन के लिए आपने अप्लाई कर दिया है वो आपको यहाँ पर देखिए ग्रीन मिलेंगे और उसके बाद आप नेक्स्ट स्टेप पर क्लिक कर पाएंगे।
इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए जितनी पोस्ट के लिए हमने आवेदन किया है वो सारी जानकारी आपको यहाँ पर मिल जाएगी। इसके बाद आप अपनी डिटेल्स को एडिट करना चाहें, फोटो सिग्नेचर को एडिट करना चाहें, क्वालिफिकेशन को एडिट करना चाहें तो वो आप कर सकते हैं, नहीं तो आप इसे डिक्लेयर करेंगे और सबमिट फाइनल एप्लीकेशन यहाँ से कर देंगे। इसके बाद आपका देखिए जो फॉर्म है वो फाइनली सबमिट हो जाएगा। इसके बाद आप स्टेटस पर जाएंगे। स्टेटस पर जाने के बाद आपको यहाँ पर ऑप्शन मिल जाएगा देखिए पोस्ट का जिसके लिए आपने अप्लाई किया है। उसके बाद आप यहाँ से इसे सबमिट करेंगे और उसके बाद फ्रेंड्स आपको आपका एप्लीकेशन नंबर मिल जाएगा। ऐसे ही फ्रेंड्स आप प्रिंट एप्लीकेशन पर जाएंगे तो यहाँ पर भी आपको देखिए पोस्ट सेलेक्ट कर लेनी है, प्रिंट एप्लीकेशन पर आपको क्लिक कर देना है और आपके एप्लीकेशन फॉर्म का जो प्रिंट आउट है वो सेव करके अपने पास रख लेना है। तो मैंने आपको सारी प्रोसेस बता दी है कैसे आप DSSSB recruitment 2024 का Online Form Apply कर सकते हैं। अगर आपको हमारी अपडेट पसंद आई है तो लाइक सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर कीजिए। बाकी की जानकारी के लिए ऐसे ही बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारा YouTube channel. Thanks for watching.